हलो गैस आप लोगों को स्वागते स्काइटेक्स ट्रेडिंग यूटूब चैनल पे और आज मैं आप लोगों को एक ऐसी चीज बताऊंगा मतलब आपको पहले सिखाऊंगा ठीके ये वाइट स्क्रीन जो चल रहे हैं इस पर में टैंडल बना के दिखाऊंगा है चीज छोट क्या देखना है क्या नहीं देखना है फिर आपको समझ भी आएगा तो फिर डाउट से गप के मन में टीके तो वैसे तो हर मेंबर मतलब जित्ते भी जो भी ट्रेडर होता है ना उसके वन्द पर सेंट रहते हैं 100 परसेंट आइसा कोई नहीं जिसके दिमाग में डाउट रह सकते हैं आप लोग आपकी दिमाग में फिट होना चाहिए आप में जो पड़ाता हो नहीं किसी भी तरीकी से आप लोग अपनी दिमाग में फिट करो बट फिट करना है आप लोगों को ठीक है जैसे कि मैंने बोला हूँ दो कंटिनियूशन केंडल और रिवर्सल तो समझ ज जैसे कि देख लो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ एनिमेशन करके जैसे कि एक केंडल ग्रीन की केंडल बन रही है जैसे अप ट्रेंड में अप ट्रेंड बहुत ही इसी होता है अप ट्रेंड में जैसे कि आपको केंडल सेना मुमेंटम मतलब अब जाती हुए पता लगीगा कि बेरिश्के केंडल कभी पी या सकता है और अब किसी को पता नी रहता है बसके और यहां पर सपोस्पोस्ट, सब्सक्रारीवरी कुर्च काच नहीं रहा है। क्योंकि आपको अक्यार्यूस ही बढ़ा निया है, आपको लॉस्स निहीं कर रहा है, बीच बीच में बीच पे candle कैसी भी मन सकते है, अब वॉलीटिलिटी मार्केट चलती है आप तो आपको पता है कि इती तगडी वॉलीटिलिटी चलती है मार्केट में, तो छोटी-छोटी द्धुदना क्या मिली जाते है। मैं अभि दिखाओंगा या जिए अभि जब तक में हूँ आप लोग गोग पुटिक है। तो दाउं ट्रेंड में है तो हमारा यहां पर एक कौन सा लेगा सपोर्ट रेगा ठीक है सिंपल तो दो कंटिनुउशन हो चाहे है और वन रिवर्सल हो चाहे है तो यह चीज में अप लोगों को अभी इतना मतलब सिंपल चीज ती वह आप लोगों की दिमाक में आगे के दो कंटिनुउशन वर रिवर्सल तो हमारे लेवल लग जाता है आप लोगों के लिए ठीक है तो यह चीज मुझे पता नहीं थी अब तक अभी तक पता नहीं थी तो देखो मैं ना मेरे कुछ से ज़्यादा ट्रस्ट रहना मैं आप लोगों पर करता हूँ मेरे चित्ती भी यूटूब के मेंबर से जो भी मुसे मैसेज करते डेली मैसेज आते डेली आते और बहुती ज़्यादा इस्यू प्राबलम में चोटी चीज को भी सॉट आट करते था हूँ तो वेरी से होता नहीं है कभी-कभी रिप्लाइ देना बट रिप्लाइ करता हूँ बट लेट हो जाती है रिप्लाइ बिकुस बहुत ज़्यादा रिप्लाइ आत कड़ा झालर था है तो आपका पैसा आका नाम तो लिया जा रहा है लिपिग कोफ ब हुघ तो मुझे में यह तो मुझें पर चाहँ वहाँ चूश्या एक प्रास्टा शुक आछिए ओट ज़्यादा भी ज्यादा लुचाय बटाए बटा मेरे औकों किनीचे में देखतानी। मझे पटानी है। मेरे प्रेजंट ना होते हुए में वहाँ पहुआ को किसे दिन करते हो। मुझे कथी नहीं करता है, लग आम म atacता। आपको पुछ तूड़ी बता हूँ को मेरे मेमबरस था। तो मुझे आगे आके बताया है, because उसको scam किया जा रहा था मेरे नाम से, okay? स्कारेट्स टेडिंग के नाम से scam किया जा रहा था, पैसे मांगे जा रहे थे, तो टेको बताय एको स्कामर को हो ना, स्कामर को स्रे पैसे मतलब होता है, तो वो सी अपसे परसेनलर हों, को से अपके परसेनल रिस कांस आपके रहेगी आपके की आपकी आपके मेरे बातनाई रहेगी मैं उसमें आपको कुछ नहीं कर सतते, लिए अलट दे रहा हूँ एसा सक्या आप अगरुद जो लोग आ तो वही चीज आपको बता रहा हूं मैं आपे, दस बार बोल रहा हूं कि फेक और स्कान के चीज में मत पढ़ना, प्लीज मत पढ़ना, क्योंकि आपका एक रुपे भी जाएगा तो मेरे को दर्द होगा, मुझे दूख होगा, बिकास वह आप गलत चीज को दे रहे हो, गलत कि मतलब गलत लोगों को दे रहा हूं, खाग है? तो जो स्टूडन है जो कॉलेज में जाते हैं, जो स्कूल में जाते हैं वो तो अपना पैसा सेविं क्या हूआ, वो दूबा देता है, तो सोचने समझने की शक्ती ने रहती, विकास मेरी जो में ज़ब से मेरे में जो सबसे जल्दी से जल्दी कुछ ना कुछ चाहिए होता है तो अपने जो भी saving है और को दे देते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है आप लोगों को तो यह मैं एक request कर रहा हूँ आप लोगों से तो यहाँ पर मैं आप लोगों को market बना की दिखा हूँ तो मैं आपको एक alert देना था मुझे छोटा सा तो मैंने दे दिया हूँ अभी बाकि आपकी इच्छ आपको क्या करना है तो अभी देखो जैसे कि यह आप पर एक market बनाता हूँ जैसे कि मतलब uptrend था ठीक है एक rate candle आया उसके बाद में एक green candle आया उसके बाद में और एक green candle आया ठीक है तो यह ऐसा candle बन गया जो rate आया फिर दू green candle आया उसके बाद में एक reversal आ गया सबोस्ट जैसे अप ट्रेंड म हो गया रिजिस्टेंस लगा ले अब बातर ही हमको support लागाने की हमको अभी support लगाना इन रजिस्टेंस तो लग गया support लगाना ए तब तक हमको trade करने के बीचने द्रेड में बीच में क्लाने कर रेछा तो दो आनिकने के लिए थो इसन में पंट जो एक्टिव था तो नेक्स candle में उतारेगा वो अपनी घुस्ता है तो यहाँ पर आगे बुलिश की candle जो कि रिवर्सल की candle है तो रिवर्सल मिल गया हमको दो continuation candle और वन रिवर्सल की candle वेड तो वन रिवर्सल की candle तो हमारे एक support level हो गया find बस हमको को रेजिस्टन मिल गया सब्सक्राइब से अब ही हमारा काम चलो हो जाता है अब या पर असली काम चलो हो जाता है तो बोटat इस जिए रहते है, आप लोगों को देखना है, आप यही करोगे, आपको कुछ सीखने की जरुवत नहीं है, किसी के बाद आने की जरुवत नहीं है, आप मुझे भी कुछ नहीं पूछ होगे, यही ताई काफी है, ठीक है? तो यहाँ पर ज्यसर होगे, दो candle continuation का जाए तीक भी के क्या है, फिर एक रिवर्सल कैंडल ह кам l дов सनी प्लू का कि अवार्फिश होगे, फिर एक रिवर्सल कैंडल हूआखो, एक सपोर्ट मिल गया है, प्योग वशिके वाद में हम लोग नहीं धेखना गया है, यह स्ट्रॉं बाता होगा कि यह जो लेवल होता है और केंडल की बीच में जो स्पेस होता है इसको हम लोग गैप बोलते हैं अब यह भी कैंडल समझ लोग यह लेवल है और यह कैंडल है इसके बीच में इतना बड़ा स्पेस है तो यह भी गैप है यह गैप को यह फिल कर दिया अब इतना कोन फिल करेंगा और एक बुलिश की केंडल करेंगी तो ठीक है तो यहां तक जाके भी बना दीगी बुलिश तो बनीगी बट बड़ी बना दीगी जहां पर एंट्री लोगे ने ट्रेट वहां पर रिजेक्शन रहेगा तो उससे कारण से आप लॉस कर दोगे तो यह चोटी करेंगे ट्रेट करना है क्योंकि स्ट्रॉंग रिवर्सल होता है आप मानो यह ने मानो ट्रेडिंग आप लाइफ करोगे ना तकड़ी प्रॉफिट मिलने वाले आप लोगों ठीक है तो इसमें एक चीज में बता देता हूँ अभी आप लोगों किस मन मन में डाउट होगा क कि सर अगर या पर वीक रहता तो क्या होगा ठीक है अभी तो बॉड़ी बनाया हो या पर मैंने बताने के जैसे कि एक वीक है आपर टीक है वीक है तो और अच्छी बात है वीक से अगर एजेक्शन ले रहा है ठीक है यह लेवल से अगर वीक है तो हमको कंसेटर करेंगे हम उसको भीkop reversal consider करेंगे product यह तो बहुत अच्छी बात है ठीक है बहुत ही जपाठी 27 गश्पडार सोमके जिसमें 거야 और यह फे भीटव特र यह लगा लिए बहुत यहादा है फूर्ड ज्यादा तुर्फ से टुर्च कुल ज़ो टीक तुला वलिटिलिटी मार्केट में एक टिप्स देता हूं है, वलिटिलिटी मार्केट में कभी भी क्या करना है आप लगों को, जैसे वलिटिलिटी मार्केट चलती है, वलिटिलिटी बाता के नहीं चलती है, वो क्या होती है, बुलिश की कैंडल, अगर आपके अपनी है बु कि वहाँ पे आप लोग को जो एंट्री ट्रेड रहते हैं आपको फट्सी नहीं लगा लेना है समझ दो बात को फट्सी ट्रेड नहीं लगाना है जैसे कि बुलिश के ट्रेड है तो पहले नीचे आने दो थोड़ा उसको उतना पावर दिखाने दो जितना पावर वो लेटिलिटी सबसे पहले नीचे आएगे ना बेरिश ही बनेगे थोड़ा हमको कंफ्यूस करेगी तो बेरिश को आने दो थोड़ा नीचे यह तक भी आ गया तो आपे ट्रेड माल दो बुलिश के लिए यह क्या करीगी यह से रिजिक्शन लेगे फट से उपर जाएगे और जब भी नीचे आएगे ना तो यहाँ पर आपके ट्रेड लगे यह तो यहाँ पर आपके ट्रेड लगे यह तो यहाँ पर आपके ट्रेड लगे जाएगे तो यहाँ पर आपके ट्रेड लगे जाएग कि एक तरहा है तो वह जो जो प्राइट पर पास नहीं कर पहीं कपी आपको पता होगा मेरी बात को अब भी मैं बाता हुवता है की नीच आज गेगे यह जो काफी दिनों से ट्रेडिंग कर रहें तो वहीसी लगाने आपको कि लीज हो एक रचया सबस्क्राइब टेल, तो सबक एछ से मुल्स सबस्कोछा निया झांड़े जया कुछी हैं, जो थोड़ा इसको बाद पहुता हैं क। सो उसके बाद में और बे रिषग काई जो कि अना support को टच कर दिये इस बार ठीक है support को जैसे टच कर दिये तो आपको पाते support को कैसा है एक तो यह handle जो hammer handle है rejection लिया है ठीक है rejection लिया सके बाद में reversal हो उआ तो strong रहेगा हमारा support लग गया उसके बाद में बेजीजग जाओ यार बेजीजग जाओ फुछी भी डरने की जरुवत में बेजीजग बुलिश के ले जाओ ठीक है यह पर आपकी ट्रेड्ट वे नी होने आलिए 100% में आलिए आप मेरजिन लो ट्रेड मारो नथा थाको दो करो 51 एक चीज विब्बेनाइज हो अपके आपके आदत बन जाती है 21 days में आप जितनी प्रैक्टिस करोगे ना जो आक्रियू से आपकी बढ़ीगे ना मतलब आक्रियू से आप दयान दोगे ना आप ट्रेडिंग पे प्रॉफिट पे दयान दोगे ना सबके हैबिट पर जाएगे आपको आज़त लग जाएगे आप जब लाइव मार्केट में जाएगे ना ज़रूर नहीं है आपको आइसा लग रहा होगा कि आर प्रैक्टिस का बड़ बड़ गया जन्जट हो गई है क्या प्रैक्टिस का रुपा इसा बनाना है जल्दी जल्दी लॉस बहुत सारा हो है रिकवर करना आइसा नहीं चलता बर लॉंग टाम करना है तो दिस्क्राइब में मतलब कैसा आपको थोड़ी प्रैक्टिस करने की 21 देस की जिसमें आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि क्या है कि इत्ता क्रूसी दी क्या नहीं जेती कुछ इसवा है मुझी पूछो कुछ भी मतलब कुछ भी हो तो आप लोग मुझी बेज़ी ज़चा तो फिर वो उनकी responsibility हो जाती है उसमें मैं कुछ निकल सकता है मेरा काम है सिखाने का और मैं यूटूब चैनल पर लाइफ टाम सिखाऊंगा रियल चीज सिखाऊंगा रियल चीज बताऊंगा ठीक है सो अभी live trading पर चलते है और वहा पर मैं आपको सब कुछ clear बताने वाला तो मैं आगया हूँ यहाँ पर अपनी QTEX के live account और यहाँ पर मैं आपको ट्रेडिंग करके दिखाऊंगा यूरो USD पेर लाइफ पेर पे ट्रेडिंग कैसे करना है लेवल्स लगा कि प्रेडिक्शन कैसे करना है ठीक है शॉर शॉर पैसी निकलना है वो सब कुछ मैं आने वाला हूँ तो पूरी वीडियो जरू देखने वाली और ध्यान से देखना है ठीक है तो अब देखो आपको मेरी आदत पता ही है पहले से कि मैं कभी भी पीछे जाता नहीं हो और आपको स्टोरी बताता नहीं हो कि यहाँ पर हुआ कैसे है मतलब जो केंडल ऑलरीडी अब आपको दे देते है कि यहाँ पर यहाँ पर यह था यहाँ आप पर पीछे कईपर होगा ऐसा तो ऐसा मेरा सीन है नहीं मेरे कैंडल जो बी सब्सक्राइब चलिए अभी केंडल चलिक है अभी जिते भी लाइफ डिखाओंग उस पर ही मैं बताउगा तो यहाँ पर अभ तो इहां पर、、 मैं आपको लाएट बॉर्ट पर सिखाया था इसलिक लाइट ogr organise लेवलु है ठाफ को यहां पर ड्राइंग पर जाता हूं और मैं अपना horizontal लेवल ले लेता हूं horizontal level मैंने क्या बता हूं जब भी भी 2 candle बने और जा एक रेवर सोल लो टिक है और एक लेवल हमारा यहां पर हो गया, यह देखो यहां से दो केंडल फिर एक रिवर्स लो गया, यह कैंडल हो गया, अच्छे लेवल्स लगाले, बॉड़ी पर लगाना, थीक है उसको कॉपी कर लिया, और नेक्स्ट मैं इसको भी ले लेता हूँ, यह दो केंडल मनें फिर कर दोंगे वहाला भी रीवर्सल है तो भी मैं ले लेता हूं नहीं बहुत ज्यादा पास-पास में हो जाएगा यह वालेटिटी फ्लक्ट्ट्ट्ट्ट वाइसी बहुत दिखा रहा है नीचे में साइड में देखा रहा हूं तो उसको भी कर लोगा, क्योंकि मुझे पास में ही मिलेगा, और मुझे पास में ही चाहिए, क्योंकि केंडल नीचे नीचे आ रही है, तो मुझे पास में ही चाहिए, कही ना कही तो यहाँ पर कही पर रिवर्सल हुआ नहीं, यहाँ और और बुलिज बनता, तो मैं ले लेता तो यापर मुझे तो अभी wait करना होगा, थोड़ सा wait करना होगा, विकोस level नीचे में है, इस मैं pass में अगर दो candle और एक reversal होता तो तो मैं उसको भी level ले लेता, तो यापर ले लिया हूँ मैंने, levels, अब देखते हैं हम लोग क्या होता है, अगर यहापर बेरिश बनती है एकदम स्ट्रॉंग, मैं यहापर बेरिश की ले लूगा, अढर्वाइस वेट कोरूगा, नहीं लूगा, ठीक है तो ऐसे भी आपर लेवल दिख रहे हैं जो केंदल दिख रहे हैं, रिजेक्शन दिख रहे हैं, मुझे वाले, रिजेक्शन, बड़े ले लिया तो आपर ब्लिश का आसकता है otherwise एप देखो गाप है इतना तो यह बहुत फास्ला था तो गैप था इसको फिल कर नहीं चीज़़ है यहाँ कि बहुत अच्छी केंडल बनी है ठीक है डाउन ट्रेंड यहाँ से तो डाउन मowmanट ही आ रहा था तो मुमेंज टरम की हिसाब से हम लोग जाते है तो बेरिछ की हिसाब हें अगर श्कुरॉश बनती थीम मतलब तब टच नहीं करता है नीचे के लेवल को तो मैं गाप के जो गाप रही तो फिल हैं तो समझके में डाॉब के बाता हूं वैसे भी तच्छ नहीं कर रहा है तो में यहाप़न की ट्रेड ले लूगा दूरवाइस श्यापन के लिए अपर और रीजेक्शन दिक रहे हाई यहाँ बटाय के लिए ले लुगा लूगा तो आप रहने का ट्रेड ले लुगा तो इसले मिने दाउन के ट्रेड लिया हूँ, तो यह ट्रेड करेंगे, आम लोग विन करेंगे, अब वोलिटिलिटी फ्लक्टुएशन आप लोगों के सामने चल रहा है, कि कैसे एकदम नीचे आई थी कैसे एकदम से नीचे आगी ती रिजेक्शन लिया है, और एकदम ऊपर आप लोगों के सामने वोलिटिलिटी बहुत गंदा मार्केट चल रहा है, बहुत ही बैड मार्केट चल रहे हैं, फिर मैं ट्रेडिंग करके दिखा रहा हूँकाँ मेरे काम है, आप को बताना है मुझे कैसे का करना है त्रेडिंग आपन लोटिलिटी और फ्लक्टुएशन करने आपे loss हो गया हमारा ठीक है कुछ भी हो सकता है last point पे because उस तरीके से volatility fluctuation दिखा भी रहा है ठीक है कुछ भी हो सकता है तो मैं आपके एक trade ले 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 लेता हूं बड़ देखते आप नीचे आना चाहिए ठीक है करने देखो हमारे थोड़ी उपर लगा लेता उपर लग भी होती तो बहुत अच्छा रहता है एंट्री पॉइंट देखो कैसी लग गई एक दब उपर पॉइंट पे लग गई है तो वालिट्री फ्लक्शूशन बहुती ज्यादा खतरनाक है आपे खतरनाक मतलब ये कैंडल ये कैंडल को थोडी भूट तो बाड़ी देनी थी बट इसने कुछ भी बाड़ी निई दैया नीचे से रिजेक्शन लेकर आया अबर में अंपर में क्लोस हुआ इसलो मैं ने बूलीश के लिया थी सीधा क्लिर है I said financial traders, if it got rejection आया है और उपर फि gliождल रेक्जिय के स्ट्र做 tähän रेदी कुछ है यह पर खोजन来 है, यह भी हमारे रिवरसल पॉइंट करें कुछल सी आरे है तो है इपर रा पर लागा लेता हूं तो यह पर मैं bullish की short shot win कर लिया, अब volatility चल रही है तो कुछ भी हो सकता है, फिर भी हम लोग ने हमारे analysis की हिसाब से win कर लिया, तो यह पर next, और मैं bullish की ले लेता पर जल्दी हो गई है, तो मैं ले लेता हूँ पहले, टीक है, मेरे entry point बहुती जाद उपर लगी है, और यह नीच यह पर मैं लगा लेता हूँ, तो यह मेरी अच्छी point है, यह मेरी अच्छी point है, तो मैंने आपर 3 लगा लिया, बेकोज इसका बोई guarantee नहीं है, यह पर जो trade लगा लिया, इसकी कोई guarantee नहीं है, volatility लिक रही है, तो यह तक पहुछने तक बहुती ज़्यादा time लगे गा इसको, तो मेरी entry लग गई है, trade लगा है, बट next 1 minute के लगी है, तो यहाँ पर देखते हैं हम लोग क्या होता है, यह वाली तो मैं loss कर लोगा, ठीक है, because मेरी entry point तो बहुत ही ज़्यादा बेकार लगी है, ठीक है, वालेटिले के कारणा, अगर smooth market चलता तो मैं win कर लेता, ठीक है, तो यह पर देखो, इसको भी एक level लग गया है, बट मेरा यह जो अभी मेरे trade लगा है, तो इसको मैं win कर लेना चाहिए, because bullish का है, बहुत अच्छा entry लग गी ती मेरी अली और यह short shot में win करूगा, वैसे भी level हो गया है, दो candle bullish का है, फिर एक reverse लाया है, यह होता है volatility, इसको ही बोलते है volatility, तो यह पर देखते हैं हम लोग क्या करें हम लोग तो यह पर लॉस कर सकते हैं, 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 लॉस कर स मैं लगा दिया था पहले महीं बिकास मैं लगा इसलिए हूँ क्योंकि यह देखो कितना स्ट्रॉंग बेरिश के अड़ बनिया और अभी तक इसने ना सपोर्ट लेवल को तच ही ने किया इसलिए मैं डाउन के ट्रेड लिए अधरवाइस मेरा कोई ऐसा था नहीं कि मैं डाउन के ट्रेड लूँ तच नहीं कि इसलिए मैं डाउन के ट्रेड लिए और वल्लिटिलिटी फ्लक्ट्वेशन देखो कि इतना ज्यादा दिखा रही है तो तो ऐसे बैड मार्केट में करूई इमा ट्रेड तो इसमें मैं सिर्फ आपको सिका रहा हूँ कि कैसे क्या ट्रेड करने है आप लोगों को ठीक है है तो यह पर देखते है हम लोग कि कुन सी मतलब यहाभी तो लॉस में चल रहे है की वालेटिटी के काराण यह नीचे बैआ सकते है फट से ठीक है इसको नीचे आने देते है और यह हम लोग शॉट-शॉट विन करेंके एंड्ऱ प है खाले भी एक round number से तच्च किया इसले किसे थे भी हमनुमार से तच्च खाले भी तुरहा आए Chief से भी थे थे खाले था सा रंबल्च से तच्थ किया था इससने भी तच्थ की थे था इसले करए क्या जर दो कावग रिंग την फ्रकाषा सनद्स पर रिंख कर दो करें थे वोलिटिलिटी है बोट ज्यादा खत्रनाक चल रहा है मार्केट अच्छा स्मूथ मार्केट चलता तो बहुत अच्छा हमको रिजर्ट मिलता है वोलिटिलिटी में कुछ भी हो सकता है कि इत्ते नीचे कंडल आई थी फिर उपर जाके आपे क्लोज करते है तो हम लोगों नीचे कर लिए शॉर्ट शॉर्ट रहा है थोड़ा बहुत है तो उपर में अभी लग गए हमारे वाथ तक तो आप चाहे तो आप लोग एनक शॉर्ट लेने के लिए लेवल तक वेट कर सकते हो अधर्वाइस यहां रही है जवर्वाण ज़र्र नीचों ही होता है क्ली और हम लोग में अनलस रही खेए नज़ाव्य के आटी कि अनलस पोग फोच में आपन के सब्सक्राव et onion शॉर्ट तो यह कुख हम haya शॉर्फट कि नेचाए गए है का चाहाँ बीश की फिर करते है अ और एक bullish की trade ले लोगा, simple मैंने बता दिया आप लोगो कोई क्या prediction रहीगी मेरी अगर touch नहीं के उपर में ही level बीच में कहीं नहीं है, ये वाली level आपसे reversal हुआ था इसलिए मैंने level लगा है, या से reversal हुआ, इसने अभी तक टच नहीं है तो मैं अपकी trade ले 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 तो, simple मैंने पहली prediction बता दिया था, क्योंकि trade लेने से पहली prediction बता देने चीए तब जाके ही न, prediction को prediction कहा जाता है, ठीक है, आप लोग on the sport में समझ रहे हो, देख रहे हो और prediction कर रहे हो, उसको prediction थोड़ी बोले गए ठीक है, prediction है हमारी यही candle में होती है, यह candle जो बनकी है, यह candle में मैं देखूँगा सब कुछ, ठीक है, जो भी रहता है, अनलाइज वगरे, उसके हिसाब से लेवल हो अगरे, तो उसके बाद में ही मैं trade लेने का decide करूगा, ठीक है पहली candle में ही decide हो जाना चाहिए, पास सेकेंड में ही decide हो जाना चाहिए, कि next threat conceal होगे, क्योंकि इस में वक्त नहीं मिलता है, कभी भी कुछ भी entry point पे गलत हो गया ना, तो थोड़ी से के वज़े से आप लोग loss कर सकते हो, तो यहाँ पर देखूँ कैसी entry point मेरी बहुत करके दिया था, क्योंकि level को touch नहीं किया, level उपर में है, simple, और अभी तक touch नहीं किया, तो मैं आपकी trade लिया, तो यहाँ आपकी short shot में win करूगा, तो volatility के कारण उपर नीचे, उपर नीचे हो रहा है, बट यह उपर में ही close होगा, 100% उपर में ही close होगा, तो यह नीचे में न बट beginner trader फस्स जाता है, यह जंगुल में, तो अच्छी candle, अच्छी smooth candle चलना चलना चाहिए, तो fast candles movement नहीं करना चाहिए, तो बिल्कुल भी trade मत करो, यह आपका खुद का रिस्क होजएगा, अगर आप trading फिर भी कर रहे हो तो, तो कभी भी pro trader अच्छा trader अच्छा trader अच्छा तो मैं आप लोगों को कैसा है, अभी तक तो अच्छा चल रहा था, ठीक है, थोड़ा थोड़ा अच्छा चल रहा था, और एकदम से ना, यह पर एकदम से market बदल गया, अच्छा, मतलब बेकार चल रहा था, तो मैं लेवल लगाया और लेवल के ट्रेडिंग क्यू किया व उसे मीज-च्छ, भॉक्ट रहा था था किई तो अच्छ फर सी बीडियाerd तो मैं लेवल को ठीडियो अच्छा पंफ ट्रेड तो मैं लेकिवल कोडिय वेलेगा, अगर लास हो जाता तो मैं अच्छा इ mappedनी ट्रेडाय तो अगर प्र गर्ली अपकर श्ट्युज है तो तो म में में भी लूगा ही लूगा अगर ठच भी नहीं करता है तो मैं अपकी युझे ट्रेड ले लगा। वैसे थो हमारी डाउन के अनलाईस थी और मैं डाउन के ट्रेड लेयो देखो कि यता ज्यादा उपर गे ती और नीचे नेके में अब में कियो तो में बाता यह था कि बहुती ज्यादा एक की टाइम पर कुछ भी कुछ बता रहा है, तो इस टाइम थोड़ा हार्ट बहुत बहुत जादा उपर नीचे होती है, तो देखते ही क्या होगा आपर, नहीं हो, तो वापस होगे, रिटन होगे हमारा अमांग, आपर मैं बन कर देता हूं मेरा क्योंकि म हम लोग के दिमाग में कहा चलता है, हम लोग ने एक ट्रेड ले लिया ना तो उसके बाद में और एक माइटिग ले ले लेते, फिर और एक म्टीज ले ले लेते, सोचते है कोई से तभी कैनल में विन कर लेके तो हमारे लास भी रिकवर हो जाएगा, साथ में कुछ ना कु यही वीडियो में नेक्स्ट और एक वीडियो बनाऊगा, अच्छे डिटल्स के साथ बनाऊगा, जिसमें ट्रेडिंग बहुत सारी करूगा, ठीक है, पर सुमूथ मार्केट में करूगा, क्योंकि अभी देखो कैसा पूरा खराब मार्केट चल रहा है, ठीक है, आप लोग प्रेडिंग करके दिखा है